शाह जी ने यहां मिटिक बुला के होम डिपार्ट्परेंट में ये सब दोनों जो हैं दोनों माफ कर दिया अभ्यांस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स मिटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकी हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्म समयदारी को समत्ते हुए सई वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्या नुकसान हो सकता है और यह लागू होगा तो क्या नुकसान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा यह चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्स चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंत्राले ग्रे सचीव भल्ला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से मिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें यह खुशी है कि 106 इन क्या है और जुर्माना है वह कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंता हम बार बार मंत्राले में भारा सरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार फिर सुचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मंशा है कि दस साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है अभी लागू नहीं है औ तो हमारी dead body के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो एक कानून लागू कर पाएगी हम आपसे अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी उसका हल निकल चुका है आपसे अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए अपने वहन बिना कोई डर के चलाएए हम पूरी टीम आपसे एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए और वहन चलाएए और आपकी चिंताएं दूर हुई है बहुत-बहुत धन्यवाद बाल पलकीर सिंग चेर्मेन कोर कमिटी औल इंडिया मोटर ट्रांसपूर्ट कोंग्रेस देखिए मैं देखिए मैसेज यह ह यह है कि पहले भी हम कहते आये varsa मीडिया के मम से भी कहते हैं यह अंदोलन था जो चो स्पोंटेनियस रियक्शन थी मि topping इस कि तरह का जो के अंदोलन होता है देश के लिए बहुत खत्रा पैदा करता है और ऑफिशली हम परिवार का सदस्य हैं यह कानून का विरोध करते थे उनके साथ में खड़े थे हम कंस्ट्रक्टिव डैलॉग में विश्वाश रखते हैं और कंस्ट्रक्टिव डैलॉग के माद्यम से इसका ह साल निकला है जो आपको हमने बताया है कि यह कानून लागू नहीं है और कानून लागू नहीं होने देंगे जो चिंताएं ड्रैवरों की थी और इंडिया मोटे ट्रांस्पूर्ट कांगरेस हमारे पास लेके आई है उच्छ तर यह मिटिंग हुई है और हम स्पस्ट करना जाते हैं यह सरकार की मैं बोल रहा हूं जो सरकार ने अपनी स्टेटमेंट दी है मीडिया में दिया और प्रेस लिस्ट थोड़े ही समय में सब लेग्वेज में आपके पास आ जाएगी उन्हें स्पस्टी स्पस्ट कर दिया कि 106-2-10 साल की सहया जुर्माना का कानून सुरिया हैँ देख देखिए सुनिया बात यह यह देखिये देखें मेरी बात तुन और आज चर्चा का विषय नहीं आज चर्चा का विशेय यह झांगार लगी है उसे कैसे भुझाना है सुनियें मेरी बात उसमें हम नहीं जाना चाहते आप अलग से प्रेस कॉंफरेंस कर लीजिए जो जो आपनी नहीं जो मंशाय होएंगे उसका जवाब देंगे आज हमारा हल निकालना था हमने हल निकाला है कानून आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं हो